नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं एंजल टेक एनालिसिस। तो आज हम बात करेंगे निफ्टी की और निफ्टी में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में। तो ये जो हमारी एनालिसिस है ये वीकली बेसिस पर है। हम इसमें देखेंगे कि वीकली चार्ट में जो है निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी के स्टॉक्स जो है किस तरह की परफॉर्मेंस कर रहे हैं और आगे आने वाले दिनों में किस तरह की परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए, निफ्टी ने आपने देखा है कि पिछले हफ्ते हमने निफ्टी ने अपने जो है लोअर लेवल से काफ़ी जो है रिकवर किया है। तो यहाँ पर अब ये जो कैंडल बनी हुई है ये एक हैमर टाइप की कैंडल है जो कि एक बुलिश टाइप की कैंडल हम कह सकते हैं। तो जो उम्मीद है ऐसी कुछ लग रही है कि निफ्टी अगर बारह तीन सौ के ऊपर अगर कंटिन्यू अगर सस्टेन करने लग गया तो आपको जो है ये बहुत जल्दी बारह पाँच सौ और बारह छः सौ के लेवल भी निफ्टी दिखा सकती है। तो निफ्टी में जो बाइंग बनेगी वो बारह हज़ार तीन सौ के ऊपर बनेगी और जो है अभी हम इसको सेल साइड वैसे हम प्रेफर कर सकते हैं, इसको हम जो है डे चार्ट कर लेते हैं, फिर जो है थोड़ा पता लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पर निफ्टी ने डे चार्ट में देखिए यहाँ पर इसने एक हैमर टाइप की कैंडल बनाई हुई है, शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल लग रही है। तो अगर ये जो है आ, कल बारह हज़ार दो सौ दस के नीचे अगर ट्रेडिंग करने लग जाता है तो इसमें जो है बारह हज़ार एक सौ पैंसठ के लिए हम ट्रेड करेंगे और जो है बारह हज़ार तीन सौ के ऊपर क्लियर कट हमारी बाय रहेगी। तो आइए हम देखते हैं निफ्टी में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनके बारे में। तो सबसे पहला है हमारा अडानी पोर्ट। अडानी पोर्ट को हम बाय करेंगे तीन सौ चौरानवे के ऊपर। हमारा जो है पहला टारगेट रहेगा तीन सौ संतानवे रुपये और दूसरा टारगेट रहेगा चार सौ रुपये। मैं सारी इंट्राडे की बात करूंगा और कुछ वीकली की लेग के लेवल भी बताऊंगा। तो और यहाँ पर देखिए एशियन पेंट्स जो है, एशियन पेंट्स ने भी इस वीक में जो है इस ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लिया। जैसे आप देख सकते हैं कि पीछे से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है। तो यहाँ पर जो है फर्स्ट टाइम इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया था। तो यहाँ पर मैंने टेलीग्राम अपने चैनल पर भी डाला था कि निफ्टी निफ्टी अपना सॉरी एशियन पेंट यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है। तो उसने जो है देखिए सोलह सौ सत्तर रुपये से लिमसम लमसम अठारह सौ चौबीस पच्चीस का इसने हाई लगाया और अब फिर जो है इसी लेवल पर आके जो है सस्टेन कर रहा था। उसके बाद फिर जो है यहाँ से हाई लगाना चालू किया। तो यहाँ पर हमारा अगले वीक के लिए हमारा टारगेट इसमें जो होगा वो अठारह सौ पच्चीस रुपये होगा। यही लेवल जो हमने यहाँ पर ड्रॉ करके रखा हुआ है। नेक्स्ट है हमारा एक्सिस बैंक। तो एक्सिस बैंक भी देखिए जो है इसी लेवल से है कंटिन्यू अपना उड़ जाता है। ये देखिए ये जो लेवल है यहाँ से फर्स्ट टाइम यहाँ से उठा, सेकंड टाइम उठा, तो थर्ड टाइम भी उठा। और ये देखिए ये जो है हम इसमें हमारा जो है अगले हफ्ते के लिए टारगेट जो रहेगा वो रहेगा सात सौ पैंसठ रुपये का। नेक्स्ट आइए हम देखते हैं बजाज फाइनेंस। तो बजाज फाइनेंस ये देखिए बजाज फाइनेंस ने फिर ये इस लेवल पर सपोर्ट लिया है। तो बजाज फाइनेंस में जो है हम इसमें बाइंग करेंगे इकतीस सौ बीस रुपये के ऊपर और वीकली टारगेट हमारा जो रहेगा इकतीस सौ नब्बे रुपये और बत्तीस सौ पचास रुपये। नेक्स्ट हमारा सॉरी ये बजाज ऑटो था, बजाज फाइनेंस है ये। तो बजाज फाइनेंस में ये देखिए इसने जो है एक शूटिंग स्टार कैंडल बना दी है अपने हायर लेवल पर। सॉरी तो ये देखिए शूटिंग स्टार कैंडल बना दी है। पहले तो ये चैनल में चल रहा था, चैनल ब्रेक किया, चैनल ब्रेक करने के बाद फिर जो है इसने एग्जैक्टली यहाँ पर आके एक छोटा सपोर्ट इसका यहाँ पर बनता है, मैं ड्रॉ कर देता हूँ। यहाँ पर सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेने के बाद फिर जो है ऊपर निकल गया। तो यहाँ पर इसने जो है शूटिंग स्टार कैंडल बनाई है। तो हमारी जो है इकतालीस सौ पंद्रह रुपये के नीचे हमारी इसमें सेलिंग एक्टिवेट होगी और हमारा जो है इस वीक का टारगेट रहेगा उनतालीस सौ उनतालीस सौ रुपये लिए लमसम और उनतालीस सौ पचास रुपये के नियर अबाउट हम इसको बुक कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो है वह है बजाज फिनसर्व। बजाज फिनसर्व भी देखिए यहाँ पर भी एक कंटिन्यू चैनल में चला था, ये चैनल ब्रेक करने के बाद फिर जो है ऊपर की तरफ निकला था, उसके बाद फिर यहाँ पर एक कंटिन्यू चैनल में चल रहा है। तो इसमें जो है हमारा जो है इसमें व्यू ये है पंचानवे सौ नौ रुपये के ऊपर जो इसने अपना लाइफ टाइम जो हाई लगा के रखा हुआ है वो है पंचानवे सौ तीस रुपये। तो पंचानवे सौ तीस रुपये के ऊपर जैसे ही ये स्टॉक निकलेगा हम इसमें बाइंग करेंगे और जो है हमारा इसमें टारगेट जो रहेगा, हमारा टारगेट वैसे इसमें दस हजार रुपये का है। दस हजार रुपये से नीचे हमारे इसमें कोई ऐसे टारगेट नहीं है। तो अब जो है सेलिंग की बात हम इसमें करें तो सेलिंग जो है हमारे इसमें एक्टिवेट होगी, जो आज का लो लगा हुआ है तिरानवे सौ तीस रुपये के नीचे हमारी जो है सेलिंग एक्टिवेट होगी और इसी ट्रेंड, ये जो ट्रेंड लाइन है इसे हमारा टारगेट होगा। नेक्स्ट हमारा जो है बी पी सी एल। तो आपने देखा जैसे कि पीछे अमेरिका और जो है इराक में जो है ट्रेड वॉर जो लगा अपना सॉरी जो उनका जो वार हुआ था उसके चलते जो है हम हमको इस ऑयल वगैरह में काफ़ी जो है मंदी भी देखने को मिली। तो अभी जो है उनमें जो है मामला सुलझ गया है, तो इसलिए जो है हम इसमें जो है बाइंग की तरफ भी प्रेफर कर सकते हैं जब ये ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलेगा। जब ये ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलेगा तो इसमें हमारा वीकली टारगेट जो होगा वो होगा पाँच सौ दस रुपये का। नेक्स्ट हमारा भारती एयरटेल। तो भारती एयरटेल भी देखिए ये कंटिन्यू जो है इस चैनल में कंटिन्यू ट्रेड कर रहा है और जो है इसने यहाँ पर एक शूटिंग स्टार कैंडल बनाई थी, ये देख सकते हैं एक शूटिंग स्टार कैंडल बनाई है। उसके बाद जो है मेरे ख्याल से इस वीक में जो है सेलिंग ही होनी चाहिए और चार सौ पैंतालीस रुपये इसमें हमारा टारगेट निकल के आना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा ब्रिटानिया। तो ब्रिटानिया जो है देखिए काफ़ी दिनों से रेंज बाउंड है और इसी के अंदर ही ट्रेड कर रहा है। तो फाइनली आप ये देख सकते हैं इसका जो है लो था तीन हज़ार पंद्रह रुपये का नियर अबाउट और इसने जो है इसको यहाँ पर ब्रेक कर दिया है। तो ब्रेक करने के बाद ये देखिए इसका जो अब लो लगा हुआ है, फ्रेश लो जो लगा है उनतीस सौ अठहत्तर रुपये का लगा है। तो इसमें हमारा जो है बाइंग का कोई सिनेरियो नहीं है, हमारा इसमें जो है सेल का सिनेरियो रहेगा और इसका वीकली टारगेट हमारा जो रहेगा वो रहेगा अट्ठाईस सौ पैंसठ रुपये। नेक्स्ट हमारा है डॉक्टर रेड्डी। तो डॉक्टर रेड्डी देखिए, ये देखिए डॉक्टर रेड्डी में जो है आ, कल के दिन काफ़ी अच्छी बाइंग आई थी, मगर बाइंग आने के बाद जो है देखिए ऊपर से सेलिंग प्रेशर आ गया।
सेलिंग प्रेशर आने के बाद ये देखिए ये जो है इसका हाई जो लगा था वो तीन हज़ार आठ रुपये का लगा था और लो जो है उनतीस सौ पच्चीस रुपये का लगा था। तो लमसम इसमें जो है बयासी से तिरासी रुपये की मूवमेंट हुई। तो अब जो है हमारा व्यू जो है इसमें अभी इसका हाई जब क्रॉस करेगा तभी हम इसमें बाइंग की तरफ देखेंगे, अदरवाइज जिस तरह की कैंडल यहाँ पर फॉर्म हुई है तो इससे तो हमारा व्यू जो है निकल के आता है वो सेलिंग साइड ही आता है। तो हम जो इसको सेल करेंगे जो है उनतीस सौ रुपये के नीचे जब भी ट्रेड करना चालू कर देगा तो फिर हम इसमें सेलिंग का ट्रेड बनाएंगे। नेक्स्ट है हमारा आयशर मोटर। तो आयशर मोटर देखिए कितना ब्यूटीफुल पैटर्न यहाँ पर बना के रखा हुआ है। ये देखिए पहले तो एक चैनल में जो है ट्रेडिंग करता रहा, चैनल में ट्रेडिंग करने के बाद जब इसने यहाँ से ब्रेक किया है तो अब ये देखिए रीटेस्ट करने के लिए यहाँ पर पहुंचा है। ये जो सपोर्ट था अब ये रेजिस्टेंस बन चुका है, तो अब ये रेजिस्टेंस से काम कर रहा है। तो ये देखिए ये सपोर्ट ब्रेक होने के बाद ये कैंडल नीचे आई है और फिर देखिए फिर इसको रीटेस्ट करने के लिए जो टेस्ट करने के लिए ऊपर गया है। और सबसे बड़ी बात तो ये है यहाँ पर देखिए इसने शूटिंग स्टार कैंडल बनाई है। तो इसमें जो है हमारा इस वीक में कंफर्म हम इसमें जो है सेलिंग साइड ही रहेंगे, इसमें हम बाइंग की तरफ बिल्कुल भी नहीं देखेंगे। तो इसमें जो है हम दो बीस हजार दो सौ पचास रुपये के नीचे हम सेल करेंगे और इसमें हमारा पहला टारगेट जो होगा वो होगा उनतीस हजार चार सौ चौहत्तर रुपये और दूसरा टारगेट जो होगा वो होगा अट्ठारह हजार दो सौ रुपये। नेक्स्ट हमारा है ग्रासिम। तो आइए देखते हैं ग्रासिम में क्या है। सबसे पहले मैं ये ट्रेंड लाइन जो मैं ड्रॉ की थी इसको डिलीट कर देता हूँ। तो ये देखिए ग्रासिम में अब ये फिगर निकल के आ रहा है। इसको जब ये अगर क्रॉस करता है फिर हम इसमें बाइंग की तरफ देखेंगे। ये देखिए सात सौ सत्तर रुपये का लेवल है, तो सात सौ सत्तर रुपये का लेवल क्रॉस करता है तो फिर हम इसमें सात सौ नब्बे रुपये के लिए और नेक्स्ट हमारा जो है ये देखिए एक सॉरी ये ऊपर से जो ट्रेंड लाइन आ रही है ये हमारा दूसरा टारगेट होगा। और जो है जी ट्रेंड लाइन ब्रेक करने के बाद जो है इसमें हम काफ़ी अच्छी अपसाइड की मूवमेंट देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा एच सी एल टेक। तो एच सी एल टेक देखिए काफ़ी दिनों से जो है यहाँ पर सस्टेन कर रहा है, near about one two three four five six छः दिन हो गए, छः दिन जो है एक ही लेवल पर ये कंटिन्यू सस्टेन कर रहा है। तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि जो है ये इस को ब्रेक करे और ना अगर ब्रेक करे तो इसमें जो है सेलिंग जो आएगी वो आएगी पाँच सौ पचहत्तर रुपये के नीचे। तो इसका लेवल जो रहेगा नेक्स्ट वीक के लिए पाँच सौ पचहत्तर रुपये रहेगा। पाँच सौ पचहत्तर रुपये के लिए पाँच सौ पचहत्तर का अगर लेवल ब्रेक करता है तो हमारा जो है वीकली टारगेट ये ट्रेंड लाइन है जो मैंने येलो कलर की ड्रॉ करके रखी हुई है, नियर अबाउट पाँच सौ पचपन और पाँच पाँच सौ साठ रुपये का नियर अबाउट। और इसमें बाइंग की तरफ हम देखेंगे छह सौ रुपये के ऊपर। जब ये स्टॉक छह सौ रुपये के ऊपर निकलेगा फिर हम इसमें बाइंग का सिनेरियो बनाएंगे। नेक्स्ट है हमारा H D F C bank. तो आइए देखिए H D F C bank में जो है इसका ये लेवल इसके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है। ये जो मैंने येलो कलर का मैंने ये हॉरिजॉन्टल ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये जो लेवल निकल के आ रहा है ये आ रहा है बारह सौ पचासी और बारह सौ नब्बे के बीच में।
तो बारह सौ पचासी और बारह सौ नब्बे के बीच में जो है जब ये इसको क्रॉस करेगा तो अभी हम इसमें जो है बाइंग नहीं बनाएंगे, हम इसमें बाइंग बनाएंगे तेरह सौ पाँच रुपये के ऊपर। तेरह सौ पाँच रुपये के ऊपर निकलता है तो आप इसमें बेधड़क जो है बाइंग बना सकते हैं, अदरवाइज जो है अभी इसमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है हमारा हीरो मोटोकॉर्प। तो हीरो मोटोकॉर्प भी देखिए ये इसके लिए एक सपोर्ट था पच्चीस बाईस सौ पचास रुपये, बाईस सौ पचास रुपये पर सपोर्ट लेकर ऊपर जो है ये चौबीस सौ सत्तर रुपये का लेवल इसने टेस्ट किया है। यहाँ पर देखिए ये जो मैंने एक हॉरिजॉन्टल ड्रॉ करके रखा था, यहाँ पर इसने ब्रेकआउट तो दिया था बट जो है वो ब्रेकआउट फेल हो गया। नेक्स्ट डे जो है ये ब्रेकआउट जो है इसका हाई जो लगा था इसको क्रॉस नहीं कर पाया और then ये देखिए शू नीचे की तरफ आ गया। अभी हमारा इसमें बाइंग की तरफ कोई भी नहीं रहेगा, हमारे इसमें बाइंग का बाइंग की साइड हम इसमें देखेंगे पच्चीस सौ पैंतीस रुपए के ऊपर। जब ये पच्चीस सौ पैंतीस रुपए के ऊपर निकल कर ट्रेडिंग करना चालू करेगा फिर हम इसमें बाइंग की तरफ देखेंगे, अदरवाइज इसमें हम जो है सेल साइड ही रहेंगे। तो ये देखिए अभी यहाँ पर भी जो है एक मैं आपको ये ड्रॉ करके लेवल दिखा देता हूँ। ये देखिए ये जो एक इसका एक लेवल है तो नियर अबाउट चौबीस सौ रुपये का, चौबीस सौ रुपये के मेरे ख्याल से इस वीक में जो है ये चौबीस सौ का लेवल क्रॉस नहीं करना चाहिए। अगर चौबीस सौ का लेवल क्रॉस करता है फिर आपको जो है पच्चीस सौ और जो है नेक्स्ट हमारा जो है छब्बीस सौ रुपये का लेवल बहुत जल्दी आपको दिखा देगा। नेक्स्ट है हमारा हिंडाल्को। हिंडाल्को भी देखिए किस तरह से जो है इसने फेक ब्रेकआउट दिया था। ये देखिए जो मैंने ऊपर से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है इसको मैं जो है हार्डली थोड़ा मैं थिक कर देता हूँ तो आपको जो है अच्छे से दिखाई देगा। ये जो ट्रेंड लाइन देखिए मैंने ऊपर से ड्रॉ करके रखी हुई है, यहाँ पर देखिए इसका एक ब्रेकआउट इसने दिया था। इस कैंडल ने देखिए ये जो ग्रीन कैंडल कैंडल जो बनी है इसने ब्रेकआउट दिया था, बट ये ये ब्रेकआउट भी जो है फेक ब्रेकआउट हुआ क्योंकि इसका हाई जो है नेक्स्ट कैंडल क्रॉस नहीं कर पाया। Then जो है देखिए अपने सपोर्ट पर आकर ये ट्रेडिंग करने लगा। अभी इसमें फिलहाल तो हिंडाल्को को छोड़ दीजिए, हिंडाल्को को हम ट्रेड करेंगे दो सौ बीस रुपए के ऊपर। नेक्स्ट है हमारा हिंदुस्तान यूनिलीवर। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर को आप देख सकते हैं, ये देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर जो है अब नेक बिल्कुल अपने सपोर्ट लेवल पर जो है सस्टेन कर रहा है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जब कोई स्टॉक ऊपर से नीचे की तरफ काफी तेजी से आता है और काफी तेजी से आने के बाद जब वो अपने सपोर्ट पर दो दिन, चार दिन, पांच दिन, छह दिन, दस दिन जब वो सस्टेन करने लग जाए और उसके बाद फिर जो है उस लेवल को जब ब्रेक करे तो उसमें जो है काफी एक अच्छी मूवमेंट आ सकती है। तो इसमें भी हिंदुस्तान यूनिलीवर में भी सेम यही कंडीशन हो रही है। यहाँ देखिए एक प्राइस एक्शन बनाता हुआ जो है यह कंटिन्यू नीचे आया और जो है सपोर्ट पर जो है काफी दिन उसे आ, आ, सब सस्टेन कर रहा है।
तो हमारी जो इसमें बाइंग बनेगी इस पर नज़र बना के रखिएगा, उन्नीस सौ सत्तर रुपये के ऊपर इसमें हमारी बाइंग बनेगी और हमारा जो है इसमें वीकली टारगेट रहेगा वो दो हज़ार बीस रुपये का और जो है हमारा इक्कीस सौ रुपये का टारगेट इसमें रहेगा। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर में नज़र बनाकर रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा H D F C bank, H D sorry H D F C. तो एच डी एफ सी भी देखिए, ये जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखी हुई है कितनी अच्छी तरह इसको जो है फॉलो कर रहा है। ये देखिए इस ट्रेंड लाइन पर ही आके कंटिन्यू अभी ये सस्टेन कर रहा है। यहाँ से तीन बार जो है दो बार रिवर्स हो चुका है, one time, two time, three time, अब ये चौथा टाइम है। अगर अब इसको ये ब्रेक कर देता है तो इसमें एक बहुत बूम मचने वाला है, इसमें ध्यान रखिएगा। चौबीस सौ अस्सी रुपये का लेवल अगर जब ये क्रॉस करेगा तो इसमें आप बेधड़क होकर बाइंग कर सकते हैं। इसमें हमारा जो टारगेट रहेगा पच्चीस सौ पचास और नेक्स्ट टारगेट छब्बीस सौ पचास रुपये का रहेगा। नेक्स्ट और जो है इसको आप टिल डिप यहाँ तक बाई कर सकते हैं नियर अबाउट चौबीस सौ बीस रुपये तक। अगर आपको चौबीस सौ बीस रुपये के लेवल पर मिलता है तब भी आप इसमें जो है बाइंग की पोजीशन अपनी बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा है आई सी आई सी आई बैंक। तो आई सी आई सी आई बैंक भी जो है near about life time high के नियर अबाउट ही चल रहा है। तो इसमें हम जो हमारी जो है बाइंग बनेगी, बाइंग जो बनेगी वो पाँच सौ पचास रुपये के ऊपर निकलकर जब सस्टेन करने लग जाएगा फिर हम इसमें बाइंग साइड देखेंगे। वैसे यहाँ पर देखा जाए तो इसने एक बियरिश हरामी टाइप की कैंडल बनाई है। बियरिश हरामी कैंडल होती है जो एक पीछे बड़ी कैंडल हो उसके आगे एक छोटा सा कैंडल बन जाए, उसको हम बियरिश हरामी कैंडल कहते हैं। तो यहाँ पर बियरिश हरामी कैंडल बनी हुई है, तो इसमें ध्यान रखिएगा यहाँ इसमें सेलिंग आ सकती है। अगर ये बियरिश हरामी कैंडल एक्टिवेट हो गई तो इसमें सेलिंग बिल्कुल आ सकती है, क्योंकि अब ये सेल साइड सेल की तरफ ही बना हुआ है। और इसमें बाइंग आपने जो करनी है मैंने बता दिया, पाँच सौ पचास रुपये पर सस्टेन करेगा तभी इसमें बाइंग करिए, अदरवाइज इसको भी अभी सेल साइड ही देखिए क्योंकि निफ्टी जो है वीक लग रहा है। नेक्स्ट है हमारा इंडसइंड बैंक। तो इंडसइंड बैंक भी देखिए काफ़ी दिनों से यह सस्टेन कर रहा है, इसको छोड़ दीजिए अभी फिलहाल। नेक्स्ट है हमारा इन्फी। तो इन्फी के देखिए रिजल्ट आए हैं और इन्फी की जो है रिजल्ट में रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, near about twenty five percent के अबाउट इन्होंने जो है प्रॉफिट शो किया है। तो इसमें इन्फी में जो है मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये एक ट्रेंड लाइन बन रही है इन्फी के लिए ये। तो हम इन्फी में बाइंग बनाएंगे। बस ये जो है हमारा सात सौ पचपन सात सौ पचपन रुपये के ऊपर हम इन इन्फोसिस में बाइंग बनाएंगे। फिलहाल उसके नीचे हमने कोई बाइंग की पोजीशन नहीं बनानी है। जब ये ट्रेंड लाइन क्रॉस करता है और सात सौ पचपन रुपये के ऊपर सस्टेन करने लग जाता है तब हम इसमें बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। हमारा जो है इसमें वीकली टारगेट निकल के आएगा वो रहेगा आठ सौ रुपये का। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा जे एस डब्ल्यू स्टील। तो जे एस डब्ल्यू स्टील भी देखिए जो है काफ़ी अच्छी मूवमेंट इसने इस वीक दिखाई है। तो हमारी इसमें जो है बाइंग बनेगी दो सौ अस्सी रुपये के ऊपर और वीकली टारगेट जो होगा वो होगा टू नाइन्टी सेवन रुपीज़ का। नेक्स्ट है हमारा मारुति।
मारुति को देखिए, मारुति भी काफ़ी दिनों से जो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे जो है चल रहा है। तो इसमें जो है अब मैं इसको ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर रखी हुई है इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ। ये इसके लिए रेजिस्टेंस का वर्क कर रहा है। तो हम इसमें मारुति में हम अपनी जो है बाइंग बनाएंगे, वो बनाएंगे चौहत्तर सौ पच्चीस रुपये के ऊपर। तो चौहत्तर सौ पच्चीस के ऊपर बाइंग बनाने के बाद हमारे इसमें जो है छिहत्तर सौ पचास रुपये और नेक्स्ट हमारा सतहत्तर सौ रुपये हमारे इसमें टारगेट रहने वाला है। तो इसमें ध्यान रखिएगा, कभी भी जो है बिना किसी लॉजिक के, बिना किसी बात के जो है मार्केट में जंप मत कर जाया करिए। पहले मार्केट को देखिए, समझिए, मार्केट का बिहेवियर देखिए, स्टॉक का बिहेवियर देखिए, फिर उसमें बाइंग कीजिए या सेलिंग कीजिए। जो है इसके लॉजिक सबसे पहले आप इसमें समझना सीख लीजिए कि जो है ट्रेड के पीछे लॉजिक क्या होते हैं, कौन से लॉजिक काम करते हैं, कौन से लॉजिक काम नहीं करते हैं। तो आंख बंद करके जो है कभी ट्रेड मत करिए, क्योंकि पैसा आपका है, इसलिए ध्यानपूर्वक इसमें ट्रेडिंग करिए। नेक्स्ट हमारा जो है वो है कोटक बैंक। कोटक बैंक भी देखिए पहले काफ़ी इस चैनल में चल रहा था, कंटिन्यू चैनल ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद इस सपोर्ट पर आके इसने जो है सपोर्ट लिया इस अपना हॉरिजॉन्टल लाइन पर। यहाँ पर इसने एक हैमर कैंडल बनाई और ऊपर की तरफ निकल पड़ा है। अब इसमें हमारी जो है बाइंग बनेगी, वो बाइंग बनेगी सतारह सौ रुपये के ऊपर। लेवल जो है जो मैं आपको बताता हूँ वो लेवल जरा आप ध्यान से सुन लिया करिए, ठीक है ना। आप ये मत फिर आप कमेंट करते हैं कि जो है आपने सर बाइंग कहा था और जो है बाइंग देखिए इसमें तो सेलिंग आ गई। कम से कम आप लेवल ध्यान से सुनिए, उस लेवल के ऊपर निकलने के बाद ही बाय करिए, अदरवाइज जो है कल मार्केट खुली और मार्केट खुलते ही उसमें जो है बाइंग पोजीशन मत बनाइए। अब मैं इसमें बता रहा हूँ सतारह सौ रुपये के ऊपर कोटक महिंद्रा बैंक आपको मिलता है, तो आप इसमें बेहिचक बाइंग बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा एल टी। एल टी भी देखिए जो है कंटिन्यू इस ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेकर ऊपर की तरफ निकला है। यहाँ पर जो है ये देखिए जो है गैप डाउन ओपनिंग हुई थी, गैप डाउन ओपनिंग के बाद जो है ये गैप भी फिल हो चुका है। हमारी जो है इसमें बाइंग बनेगी। मैं आपको जो है लेवल ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। ये लेवल आपका निकल के आ रहा है तेरह सौ पचास रुपये का। तो तेरह सौ पचास रुपये के ऊपर ही एल टी को बाय करिएगा, तेरह सौ पचास रुपये के नीचे जो है इसमें बाइंग पोजीशन बिल्कुल मत बनाइए। तो हमारा नेक्स्ट है इसमें जो है रिलायंस। रिलायंस भी देखिए काफ़ी दिनों से अपने लाइफ टाइम हाई के नज़दीक जो है गया, नीचे आकर जो है सस्टेन कर रहा है। तो हमारी बाइंग जो है अभी इसमें, हाँ आप इसमें बाइंग कर सकते हैं पंद्रह सौ साठ रुपये के ऊपर। इसमें जो है वीकली टारगेट जो रहेगा वो रहेगा सोलह सौ रुपये का। नेक्स्ट है हमारा एस बी आई। तो एस बी आई भी देखिए आ, मैं ये ट्रेंड लाइन जो है डिलीट कर देता हूँ और आपको एक लेवल ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। ये देखिए ये जो है एस बी आई के लिए अब जो है रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा सेटअप बन रहा है, आप देख सकते हैं जो मैं फॉलो करता हूँ।
ये देखिए ये जो ट्रेंड लाइन आ रही है और ट्रेंड लाइन के पास ही एक जो है हॉरिजॉन्टल लाइन का एक सपोर्ट है। तो जब ये ब्रेक करेगा तो आप ये देख सकते हैं कि ट्रेंड लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन इन दोनों का ब्रेकआउट होगा और इस तरह का ब्रेकआउट जो है काफी अच्छा माना जाता है मार्केट में। तो हम जो है इसमें बाइंग बनाएंगे तीन सौ चालीस रुपए के ऊपर, तीन सौ चालीस रुपए के ऊपर निकलता है। फिर हमारा जो इसमें पहला टारगेट रहेगा तीन सौ पचास रुपए और दूसरा टारगेट रहेगा तीन सौ पैंसठ रुपए। नेक्स्ट है हमारा सन फार्मा। तो सन फार्मा भी देखिए, सन फार्मा को भी छोड़ दीजिए। नेक्स्ट है टी सी एस। टी सी एस देखिए यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं एक कप एंड हैंडल पैटर्न जो है फॉर्म हुआ है। सॉरी, ये देखिए ये कप बना हुआ है और ये हैंडल। तो यहाँ पर भी देखिए इसने इसका ब्रेकआउट दिया था बट नेक्स्ट कैंडल जो है इसका हाई क्रॉस नहीं कर पाई। तो हम जो है इसमें हमारी जो ट्रेडिंग बनेगी हम पच्चीस बाईस सौ साठ रुपये के ऊपर इसमें हम बाइंग के साइड देखेंगे और इसमें हमारा जो टारगेट रहेगा वो रहेगा तेईस सौ, तेईस सौ पचास और चौबीस सौ। हमारे इसमें तीन टारगेट रहेंगे। तो जो है टी सी एस पर भी ध्यान लगा बनाकर रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स में भी देखिए यहाँ पर एक ब्रेकआउट आया था, सॉरी मैं इसको छोटा कर दिखा देता हूँ। हाँ ये देखिए, मैं ये वीकली चार्ट कर देता हूँ आपको जो है अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए टाटा मोटर में ये देखिए एक ब्रेकआउट हुआ है, आप देख सकते हैं ये जो ब्रेकआउट हुआ है। अब यहाँ पर जो कैंडल भी जो यहाँ पर फॉर्म हुई है वो एक हैमर टाइप की कैंडल फॉर्म हुई है। तो हम इसमें जो है बाइंग बनाएंगे, वो बनाएंगे दो सौ रुपये के ऊपर। जैसे टाटा मोटर दो सौ रुपये के ऊपर निकलकर सस्टेन करना चालू कर देता है, आप इसमें बाइंग बना सकते हैं। इसमें हमारा जो है वीकली टारगेट जो है निकल के आ रहा है वो तीन दो सौ तीस रुपये का टारगेट रहेगा हमारा वीकली टारगेट। और ये नेक्स्ट देख लेते हैं हम। नेक्स्ट है हमारा टाटा स्टील। तो टाटा स्टील भी देखिए ये भी जो है यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट हुआ है। अब टाटा स्टील में हमारी जो है बाइंग बनेगी, वो बाइंग बनेगी, सॉरी ये लेवल जो है ये है, आप पाँच सौ रुपये के ऊपर इसमें नज़र बनाकर रखिए। टाटा स्टील में पाँच सौ रुपये के ऊपर नज़र बनाकर रखिए। इसमें हमारा जो है टारगेट रहेगा वो रहेगा पाँच सौ सोलह रुपये और नेक्स्ट टारगेट हमारा जो रहेगा वो रहेगा पाँच सौ तीस रुपये। नेक्स्ट है हमारा टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा भी देखिए किस तरह से, मतलब इस आप स्टॉक का बिहेवियर देख सकते हैं कि जब भी ये ऊपर से अपना ट्रेंड लाइन ब्रेक करता है तो अच्छी मूवमेंट एक देके जाता है। देखिए मैं आपको यहाँ पर पहले सबसे पहले तो आप ये देखिए जो येलो लाइन देख रहे हैं ये एक चैनल में कंटिन्यू चल रहा है, उसका यहाँ पर इसने ट्रेंड लाइन ब्रेक की है, एक अच्छी मूवमेंट दी। यहाँ एक ट्रेंड लाइन ब्रेक की, फिर एक अच्छी मूवमेंट दी, फिर एक ट्रेंड लाइन ब्रेक की, फिर ऊपर की तरफ गया। अब फिर देखिए ये ट्रेंड लाइन के में ही चल रहा है। तो हम जो है इसमें यहाँ अपनी बाइंग बनाएंगे सात सौ चौरासी रुपये के लिए। हमारा जो इसमें पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा आठ सौ रुपये और सेकंड टारगेट जो रहेगा उसमें रहेगा आठ सौ पंद्रह रुपये। नेक्स्ट है हमारा टाइटन।
टाइटन में देखिए क्या हो रहा है। टाइटन में यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक शॉर्ट टाइम का जो है ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ करके रखी थी। तो इस शॉर्ट टाइम के जो है ट्रेंड लाइन में ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद यहाँ पर एक लॉन्ग टाइम के जो है नीचे से ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है हमने, ये जो ग्रीन कलर की आप देख पा रहे हैं। तो ये देखिए इसका जो है ब्रेकआउट होने के बाद इसने जो है इस ग्रीन ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट ले लिया है। तो इसमें हमारी जो बाइंग बनेगी वो बनेगी ग्यारह सौ पचहत्तर रुपये के ऊपर, और इसमें जो हमारा टारगेट रहेगा वो रहेगा बारह सौ रुपये का। नेक्स्ट है हमारा अल्ट्राटेक। तो अल्ट्राटेक सीमेंट में देखिए अल्ट्राटेक सीमेंट काफ़ी अच्छी मूवमेंट दे रहा है। ये जो है मेरी प्रीमियम जो है सर्विस है उसमें भी मैं दो दिनों से कंटिन्यू इसको दे रहा हूँ। तो दो दिनों से काफ़ी, तीन दिनों से काफ़ी अच्छी इसमें मूवमेंट चल रही है। अब ये देखिए इसके लिए जो है रेजिस्टेंस अब ये निकल के आ रहा है, ये देखिए ये है नियर अबाउट चौंतालीस सौ पचास रुपये का। इसमें नज़र बनाकर रखिएगा, चौंतालीस सौ पचास रुपये के ऊपर जो है निकलने के बाद ये फिर बूम मचाएगा और इसमें हमारा टारगेट जो है वो टारगेट जो है पैंतालीस सौ पचास रुपये का और नेक्स्ट टारगेट हमारा इसमें सैंतालीस सौ रुपये का है। तो इसमें नज़र बना के रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा विप्रो। विप्रो भी देखिए इस ट्रेंड लाइन को इसने ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद फिर नीचे की तरफ आया और जो है यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया। ये देखिए जो मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया है अभी, ये ट्रेंड लाइन ब्रेक किया, बट ये जो है ब्रेक फेक आउट जो है फेक ब्रेकआउट था। उसके बाद फिर आके जो है इसने यहाँ पर सपोर्ट ले लिया। सपोर्ट लेने के बाद फिर जो है ये ऊपर की तरफ, मैं नीचे से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देता हूँ तो आपको जो है चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। ये लीजिए, ये यहाँ पर कर दिया मैंने, ठीक है। तो अब आप इसमें जो है बाइंग देखिएगा, ये लेवल जो यहाँ पर इसका है इसके ऊपर, तो हम इसमें जो है बाइंग बनाएंगे दो सौ साठ रुपये के ऊपर। विप्रो में ध्यान दीजिएगा दो सौ साठ रुपये के ऊपर जो है हम इसमें बाइंग करनी है और इसमें हमारा पहला टारगेट जो है दो सौ सत्तर रुपये का, नेक्स्ट टारगेट जो है दो सौ अस्सी रुपये का है। नेक्स्ट है हमारा झील। तो झील को हम जो है सेल करेंगे, इसको सेल करेंगे हम। ये जो लेवल है आप देखिए दो सौ साठ रुपये के नीचे दो सौ साठ, इसमें बाइंग की तरफ बिल्कुल मत देखिएगा क्योंकि ये देखिए प्राइस एक्शन में चल रहा है, इसने प्राइस एक्शन बनाया है। मैं आपको प्राइस एक्शन बना के दिखाता हूँ। ये देखिए वन और ये देखिए टू, अब ये देखिए ये नीचे की तरफ जा रहा है, ये ऐसे जाएगा, उसके बाद सॉरी उसके बाद में भी फिर ये यहाँ से थोड़ा ऊपर आ सकता है और उसके बाद फिर ये नीचे की तरफ जाके ये लेवल टेस्ट कर सकता है। ये जो सपोर्ट, ये येलो कलर के जो मैंने सपोर्ट ड्रॉ करके रखी हुई है, तो इस तरह से ये प्राइस एक्शन काम करता है। प्राइस एक्शन का कॉन्सेप्ट वैसे आपको समझना चाहिए क्योंकि ये जो स्टॉक्स हैं जो ये मूवमेंट करते हैं, ये प्राइस एक्शन में ही मूवमेंट करते हैं। अदरवाइज जो है स्टॉक सीधी दिशा में नहीं जा सकता है और ऊपर नहीं जा सकता है और सीधे डायरेक्शन में जो है नीचे नहीं आ सकता है। तो इसको जो है आप इसका कॉन्सेप्ट समझिए, क्योंकि स्टॉक जो है हमेशा प्राइस एक्शन में ही चलते हैं। तो बाकी जो भी मेरे नए दोस्त, मेरे सज्जन मित्र यहाँ पर चैनल पर नए हैं, कृपया मेरा उनसे अनुरोध है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और जो है ताकि आपको आने वाली जो है वीडियो आपको मिलती रहे, ऐसे नॉलेजेबल वीडियो आपको आती रहेंगी। और आज मैं दो स्टॉक्स पर मैं एनालिसिस करूंगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि स्टॉक्स में जो है सपोर्ट किस तरह से ड्रॉ किया जाता है, और ट्रेंड लाइन किस तरह से ड्रॉ की जाती है, कप एंड हैंडल पैटर्न उसमें किस तरह ड्रॉ करते हैं, हेड एंड शोल्डर पैटर्न किस तरह ड्रॉ करते हैं, डबल टॉप क्या होता है, डबल बॉटम क्या होता है। तो मैं वो दो स्टॉक्स में आज एनालिसिस करूंगा, उसकी वीडियो भी जो है कल आपको मिल जाएगी। तो उसमें जो है देखिए, मैं उसमें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल सिखाता हूं कि किस तरह से आपने जो है ड्राइंग करनी है अपने चार्ट पर, ठीक है ना। तो आप चार्ट पर जितना ज़्यादा से ज़्यादा ड्राइंग करेंगे, जितना ज़्यादा आप उस पर प्रैक्टिस करेंगे, उतनी ही ज़्यादा जो है सक्सेस होने की प्रोबेबिलिटी आपको ज़्यादा रहती है। तो और सेकंड जो है मैं अपने टेलीग्राम चैनल में ये सारे चार्ट जो है इस तरह से बना बना के पोस्ट करते रहता हूँ। अगर आप चाहें तो वहाँ पर जाकर जो है इन चार्ट को देख सकते हैं, सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। ऐसा है देखिए, वो चार्ट जब आप देखेंगे तो आप जो है अपने सिस्टम में जो है उसको जो है ड्रॉ करके देखिए, मैंने जैसे जैसे ड्रॉ किया हुआ है, तो इससे क्या होगा, इससे आप जो है चार्ट ड्रॉ करने में एक्सपर्ट होंगे, आपको लेवल ड्रॉ करने आ जाएंगे। और आप जो है मतलब सीखना चाहते हैं तो उसमें मेरी एक और सर्विस है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं पे करने उस उसमें आपको। अगर आप सीखना चाहते हैं, अगर आप डेडिकेटेड हैं, तो आप जो है मान लीजिए आपने चार्ट चार्ट ड्रॉ कर रहे हैं और आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि जो लेवल मैंने इसमें ड्रॉ किए हैं वो सही हैं या नहीं सही हैं, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, वो चार्ट जो है मुझे मेरी मेल आईडी पर या मेरे व्हाट्सएप पर आप मुझे भेज सकते हैं, तो मैं आपको वो चार्ट जो है सही करके बताऊंगा। अगर चार्ट में कोई गलती होगी तो मैं उसको इम्प्रूवमेंट करके आपको रिटर्न आपको पोस्ट करूंगा। इससे जो है आपका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्ड होगा और आपको पता चलेगा कि मेरी कहाँ पर गलती है, तो नेक्स्ट टाइम से आप वो गलती जो है अपनी इम्प्रूवमेंट कर लेंगे। तो ये सर्विस आप लोगों के लिए है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। मैं अपनी तरफ से जो कर सकता हूँ मैं आपके लिए तैयार हूँ करने के लिए। आपको भी थोड़ा डेडिकेटेड होना पड़ेगा। देखिए इस मार्केट में पैसा बहुत है, इतना पैसा है, इतना पैसा है कि आप सोच नहीं सकते। बहुत पैसा इस मार्केट में, बशर्ते आपको जो है ट्रेड जो है लेने के पीछे आपको लॉजिक होना चाहिए कि आप ट्रेड लॉजिक से लेना है ट्रेड, हमने आंखें बंद करके ट्रेड नहीं लेना या किसी ने बोल दिया या इंडिकेटर इशारा कर रहा है कि ले लो, तो हमें ऐसे नहीं लेना है। हमको जो है लॉजिक के साथ ही ट्रेड लेना है। अदरवाइज हमको अगर उस चीज़ में कोई भी डाउट लगता है तो हमको वो ट्रेड छोड़ देना है।
सेकेंडली जो है मैं टेलीग्राम चैनल में इंट्राडे की कॉल वगैरह देता रहता हूं, तो आप जाके उसको इंट्राडे की कॉल वगैरह भी देख सकते हैं। और जो है उसकी परफॉर्मेंस जो है मैंने साढ़े तीन बजे मैं उसकी पोस्ट कर देता हूँ। जो प्रीमियम कॉल की परफॉर्मेंस होती है और जो फ्री कॉल की परफॉर्मेंस होती है मैं सारी वहाँ पर पोस्ट करता हूँ। वहाँ पर कंटिन्यू पाँच से दस चार्ट डेली वहाँ पर पोस्ट किया करता हूँ। आप जाइए, देखिए, सीखिए, समझिए। उसका जो है मैंने लिंक भी जो है अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वो चैनल जो मेरा टेलीग्राम चैनल है वो भी इसी सेम नाम से है, एंजल टेक एनालिसिस के नाम से। तो वैसे लिंक मैंने नीचे दे दिया है, आप देख लीजिएगा। बाकी आ, मेरे दोस्तों से अनुरोध है, जो भी नए दोस्त मेरे चैनल को देख रहे हैं कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लें कि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। Thank you, have a nice day, अपना ख्याल रखिएगा।